SSC में आपका स्वागत है, मैं अर्विन सिंग, आज आपके साथ मैं आपसके कुछ बेसिक्स पे बात करने कोसिस करूँगा, अगर आप मुझे सोसल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं, तो Facebook, Instagram, Twitter पर इन आइडिस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, इसके साथ ही आपको पत अपने फ्रेंड्स के साथ इसको सेर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसके साथ साथ, अगर वीडियो का आप PDF चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जो WhatsApp का लिंक दिया गया है, उसको प्रेस कीजिए, और हमारे ग्रूप को जोइन कीजिए, वहां आपको वीडियो के सारे PDF हिंदी और इंग्लिस दोनों माध्यम में मिल जाएंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे क्या, तो आज हम देखेंगे मैप किसे कहते हैं, मैप के टाइप क्या होते हैं, और फिर हम लोग देखेंगे continent के बारे में, तो स् का जो सिंपल सा आंसर हो का उसका मतलब होता है, यहाँ पर सीधे-सीधे लिखा भी गिया है, MIP जा सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेलेक्टेड करेस्टेरिक्स्टिक्स अफ प्लेस यूजली ड्रॉन ऑन अ फ्लैट सर्फेस, इसका मतलब होता है, कि एक फ्लैट सर् अब सवाल कि मैप कितने प्रकार को हो सकते हैं, तो देखें इसका कोई limit नहीं है, कोई जवाब नहीं है, मैप अलग-अलग बहुत सारे अलग-अलग categories के हो सकते हैं, जैसे कोई बोलेगा कि मुझे forest के हिसाब से बनाना है, जंगल के हिसाब से बनाना है, कोई कहाएगा दूसरा है physical map, यहाँ पहले में अगर आप गौर से देखिएगा, तो यहाँ पे बाउंडरी सा ऐसे बनते हुआ आपको दिख रहा है, बहुत सारी ऐसी boundaries बनी हुई है, यह है क्या, तो countries है और उसका border कहां तक ही यह दिखाएगा, जबकि दूसरे में देखिएगा, right hand के तर जंगल कितने है, कहां पे desert है, रेगिस्तान है, इस सब के हिसाब से बनाया गया है, किसी country के border के हिसाब से नहीं बनाया गया है, तो पहला जो है वो political map कहलाएगा, दूसरा जो है उसको हम लोग physical map कहेंगे, अब continent की बात करते हैं, मतलब इसका हिंदी होता है महाद्वीप, मह मतलब होता है कि यह huge landmass, मतलब एक बहुत बड़ा अस्थल का जो हिसा होता है, वो महाद्वीप कहलाता है, पूरी वर्ल्ड में जितने landmasses हैं उसको साथ continent में divide किया गया है, साथ महाद्वीप में डिवाइड किया गया है, और उस महाद्वीप में बहुत सारे देश होते है वो सात महादविप है कौन से, तो first Asia है, फिर Africa है, Europe है, Australia है, North America है, South America है, और Antarctica है, ध्याने कहेगा है कर हिंदी कुछ होता नहीं है, Asia का Hindi Asia होता है, Europe का Hindi Europe होता है, North America मतलब उत्तरी अमेरिका, South America मतलब दक्षनी अमेरिका है, इंट्रेस्टिंग बात यह है कि अगर North और South को आप यहां से हटा दीजिए, तो जितने continent है वो जिस letter से सुरू होते है उसी पे खतम है, जैसे Europe को लेते हैं, तो E से सुरू होता है, और जाके E पे ही खतम होता है, एक छोड़ा सा fact था, ऐसे मजाक में अपसे बहुत सारे लोग question पूछ देते हैं, आगे देखते हैं, तो यह जो आपके सामने एक map दिख रहा है, इस map में है क्या, तो यह पूरे world का एक representation है, पूरी दुनिया में, कि यह basically दिखते कैसे है, मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा, तो इसमें आप अगर find out करना चाहते हैं, तो easily आपको पता चल जाएगा, कि यह जो पूरा-पूरा हिस्सा है, North America है, यह South America है, यह Africa है, यह Europe है, यह Asia है, और यह जो है Australia है, आपको यह जो मैप है, जिसको मैं एक राउंड में घेरने की कोशिश कर रहा हूँ, यह Asia है, तो एक question कि Asia किन से अपना border share करता है, तो आप देख रहे हैं, इधर यूरोप से करता है, यह Africa है और यह Australia है, यहाँ पर आप जाएगा, तो यह पूरा-पूरा Indian Ocean का part होता है, हिंद महासागर यहाँ पूरा-पूरा है, अपने इंडिया कुछ ऐसे यहाँ पर दिख रहा है, अगर एरिया की बात करें, तो इसकी टोटल एरिया है, कितना, 30% Asia कवर करता है, मतलब सबसे बड़ा जो महादवीप है, वो Asia है, और जनसंख्या के हिसाब से भी सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहां पर जाती है, तो Asia में ही पाई जाती है, क्योंकि पता है कि इसमें चाइना होता है, इसी में इंडिया है, जो दुनिया के सबसे ज़्यादा पॉपूलेशन वाले दो टॉप कंट्रीज है, अगर Asia को एक बड़े मैप पे ले जाना चाहें, तो कुछ ऐसे देखता है, इसको आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएग और एक इंट्रेस्टिंग इसके साथ ये भी है कि इसके दो कंट्रीज है, जैसे अब रसिया को ले लिजिए, मतलब रूस को ले लिजिए, तो रूस जो है, वो Asia के साथ-साथ यूरोप में भी फैला हुआ है, और दूसरा टर्की, तुर्की, ये भी Asia के साथ-साथ में पढ़ता है, नेक्स देखते हैं कि Asia का सबसे बड़ा कंट्रीज क्या है, तो आपका नंबर वन पे रसिया आता है, नंबर टू पे चाइना आता है, और नंबर त्री पे इंडिया आता है, ध्यान रखेंगे कि इसमें जो एरिया दिखाया गया है, ये होंग कॉंग में पढ़ता है, और ये पूरा-पूरा अटलांटिक ओसियन का हिस्सा है, और ये पूरा-पूरा इंडियान ओसियन का हिस्सा है, इसको ये जो लाइन अलग कर रहे है एसिया से वहाँ पे कौन सी सी है तो आपको आंसर करना होगा रेड सी मतलब लाल सागर लाल सागर और स्वेज नहर यह दोनों एफरीका को एसिया से अलग करते हैं इसका एरिया जो है वो 30.37 सेवन मिलियन स्क्वाइर किलोमेटर है जबकि पॉपुलेशन 121.61 क्रोर के आसपास में है एक इंट्रेस्टिंग फैक्ट कि यहां पे जो एक छोड़ा सा टापू दिख रहा है एक देश है जिसका नाम है मेडगासकर यह हिंद महासागर में है और क्वेस्टन पूछता है कि क किस कॉंटिनेंट का पार्ट है किस महाद्विप का हिस्सा है किस महादेश का हिस्सा है तो आपका आंसर होगा क्या एफ्रिका का हिस्सा है अगर सबसे बड़ी कंट्रीज की बात करें तो एक नमर पर अलजीरिया आता है दो पर आता है कॉंगो और तीन पर आता है सुडान यह एफ्रिका की तीन सबसे बड़ी कंट्री होती है नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो मैप में जो मैं एक बॉक्स बना रहा हूँ इसमें दो हिस्सा आपको दिखाई देता है उपर वाला होता है नॉर्थ अमेरिका और नीचे वाला जी है हिस्सा होता है उसको बोलते हैं साउथ अमेरिका तो अभी हम लोग नॉर्थ अमेरिका देख रहे हैं जस्ट इसके बाद साउथ अमेरिका को डिसकस करेंगे तो नॉर्थ अमेरिका की जो पॉपुलेशन वोफ 57.9 क्रोर है जबकि इसका टोटल एरिया जो है 24.71 मिलियन स्कॉयर किलोमीटर तक यह फैला हुआ है अब देखते हैं सबसे बड़ी कंट्रीज तो देखेंगा तीन इसमें मेजर कंट्रीज है एक कैनेडा बहुत बड़ा एरिया है इसके पास पूरा यह दूसरा है युनाटेटेट स्टेट्स अमेरिका और तिसरा है मेक्सिको ध्यान रखना है यह जो छोड़ा सा हिस्सा आपको इस तरह दिख रहा है वो कैनेडा से लगा हुआ है लेकिन वो कैनेडा का पार्ट है नहीं वो बिलॉंग करता है यूस से मतलब अमेरिका से टॉप कंट्रीज का मेना जैसे अभी नाम आपको बता है कैनेडा नंबर वन प प्रफ़ायर किलोमीटर है जबकि इसका पॉपुलेशन 42.25 क्रोर है सबसे बड़ी कंट्री की बात करें तो जैसे आपको यहां बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा यह ब्रजील है इस देश का नाम है ब्रजील यह सबसे बड़ी कंट्री है किसका तो साउथ अमेरिका का दो रहेंज कीजिए सबसे बड़ा कोने उससे चोटा कोने उससे चोटा कोने तो कम से कम हर कॉंटिनेंट का हर महादेश का आपको तीन कंट्री का नाम याद रखना जरूरी है अगर चलते हैं यूरोप योप के बारे में आपने पढ़ाई होगा कि इसको कहा जाता है प्रयदी सबसे बड़ी कंट्री की बात करें तो रसिया सबसे बड़ी कंट्री है अगर इसका एसिया का हिस्सा निकाल भी देते हैं फिर वी रसिया सबसे बड़ा है यूक्रेन दो नंबर पढ़ आता है अपना फरांस हमारा अगला कॉंटिनेन्ट होगा महा देस होगा औॉस्ट्रेलिया अब Australian महादेश में बहुत सारी कंट्रीज है इसके ऐस्ट्रेलिया के साथ साथ New Zealand है और बहुत से छोटी-छोटी नौरु अगर बहुत छोटी-छोटी कंट्रीज वहाँ पे और भी है जिनको कमबाइंडली ओसनिया कहते हैं क्या बोलते हैं नाम आप लोग याद रखिएगा ओसनिया कहते हैं इनको कमबाइंडली यह जो आपका ब्राउन कलर में दिख रहा है न यह पूरा-पूरा ऑस्ट्रेलियन कॉंटिनेंट होता है इसका एरिया के बात करें तो 86 लैक्स स्क्वाइर किलोमेटर के पास-पास की इसकी एरिया है और 3 करोड 90 लैक्स के आस-पास इ अस्ट्रेलिया ही है नमबर वन कंट्री ऑस्ट्रेलिया अगला है अंटार्क्टिका आपको फिगर देखके बिलकुल मैप देखके क्लेयर हो गया होगा कि यह बिलकुल वाइट कलर का दिख रहा है इसलिए इसका नाम भी रखा जाता है वाइट कॉंटिनेंट मतलब स्वेत स्वेत महाद्वीप इसका मतलब क्या है इसका मतलब कि इस पे बारहों महीने हमेसा बर्फ जम्य रहते हैं पूरा बर्फ से ढखा रहता है मतलब टेमप्रेचर काफी कम होता है तापमान काफी कम यहां पर रहता है यहां पर पॉपुलेशन की बात कीजिएगा तो पॉपुले एक हजार या उससे कम लोग भी देखने को मिल सकते हैं एरिया की बात करें तो काफी बड़ा एरिया कैप्चर करता है यह 1 कुलोर 42 लैक्स स्क्वाइर किलोमेटर का एरिया कवर किये हुए है और इंट्रेस्टिंग बात यह किसी एक देश को बिलॉंग नहीं करता है किसी एक देश के इस पर कबजा नहीं है इस पर बहुत सारे छोड़े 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 यहाँ पर स्टेशन बने हुए है जिसको बोलते हैं रिसर्च स्टेशन मतलब यहां सिर्फ साइंटिस्ट जो होता है climate changing से जुड़े जो जलवायू परिवर्तन है उससे जुड़े सोध के लिए यहाँ पे जाते हैं अलगलग country से भारत में भी अपना वहाँ पे एक research station बना रखा है आपको नाम अगर याद है तो comment में बताईए नहीं तो हम अगले lecture में उस पे बात करेंगे यह analysis था इस पूरे topic में हम बात करेंगे oceans के बारे में और किसी दूसरे topic के बारे में thank you for watching this lecture thank you very much